तो जेडीयू के दुश्मन कौन है? आप लोग तो हैं ही।
जेडीयू के दुश्मन जेडीयू में ही लोग बैठे हुए हैं, जेडीयू के दुश्मन उनके साथ में ही चल रहे हैं। आज तो कम से कम बेटी Rohini Acharya ने उनको धरती पे उतार दिया। उनको देखा देखी कभी चाउमीन बनाना पड़ रहा है, कहीं भूंजा फाँकना पड़ रहा है, कहीं भूंजा बनाना पड़ रहा है। अपने किचन का सारा काम अभी से वो सीख लें, क्योंकि चार जून के बाद वो तो बेरोजगार होने वाले हैं, सभी लोग जानते हैं।
आप लोग
और इसके अलावे न जाने इंजीनियरिंग कॉलेज जो मांझी पुल बना, इसके बे क्या बात करते हैं फालतू नीतीश कुमार।
वो सब तो नीतीश कुमार ने किया, सड़क बिजली पानी तो वो दे रहे हैं।
नीतीश कुमार नीतीश कुमार से भी जाकर नाम पूछे कि आपका नाम क्या है तो शायद नहीं बता पाएंगे, इसलिए छोड़िए। नीतीश कुमार अब घुमा फिरा करके नीतीश कुमार के ऊपर ले आते हैं कि हम कुछ फिर कुछ उनके ऊपर उल्टा बोलेंगे।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Livecities देख रहे हैं। चुनावी समर है और इस चुनावी समर में काफ़ी जो अखाड़े में कूदने वाले पहलवान हैं वो खुद को बलशाली बता रहे हैं। इस चुनावी चर्चा में आज हमारे साथ आरजेडी के एमएलसी Sunil Singh हैं, विपक्ष में आ गए हैं, सत्ता पक्ष में पहले थे। <laughs> कैसी तैयारी चल रही है? पहले तो आप ये बताइए कि आप लोग को डर तो नहीं लग रहा ना, अब की बार चार सौ पार एनडीए का नारा है।
देखिए, चार सौ पार ये मीडिया का करतूत है, जो धन बल के बदौलत वो अपने टोटल इलेक्ट्रॉनिक और जितने भी अखबार वाले हैं जिस तरह से उसका दुरुपयोग कर रहे हैं सरकारी खजाने का। आज मैंने देखा है कि आरटीआई में भी यह बात आया है कि दो सौ करोड़ रुपए से ऊपर उन्होंने विज्ञापन में सरकारी धन को दिया है। अब सच्चाई क्या है हम नहीं जानते हैं, फिर भी आप ये देखे होंगे कि जो अभी चार लोकसभा क्षेत्र में जो चुनाव संपन्न हुआ उसमें तो भाजपा का बिल्ला फार हो गया। आप कहीं कहीं दूर दूर तक वो दिख नहीं रहे हैं, सारे उनके भाजपाइयों का परखच्चा उड़ गया है और वो लोग सोच में पड़ गए कि आखिरकार हुआ क्या। आप पता लगा लीजिए, हम कल्पना आधारित बातें नहीं करते हैं।
नहीं ठीक है, लेकिन उनका नारा तो है ना कि चार सौ पार हम जाएंगे।
अरे चार सौ पार छोड़िए ना, वो तो नदिया के पार हो जाएंगे। और अभी आपने सुना भी होगा माननीय नीतीश कुमार जी तो चार हज़ार के पार कर दिए। अब वो दिन भी देखना बाकी रह गया है कि कब लोग चार लाख के पार कर दे। तो भाई जब यह ज्ञान ही नहीं है कि लोकसभा का सीट कितना है, कितने पर चुनाव हो रहा है, कोई चार सौ बोलता है, कोई चार हज़ार बोलता है, अब ये दिन भी अब आने ही वाला है, कोई चार लाख भी बोलेगा। तो देखिए ये सब बात पर जाना नहीं है। धरातल पर जो जिस तरह से हमारे लीडर आदरणीय तेजस्वी यादव जी ने भाजपाइयों के समक्ष, एनडीए के समक्ष में जो मुद्दा रखा है उसका किसी के पास कोई काट नहीं है।
आप लोग नौकरी दे पाएंगे?
उन्होंने उन्होंने रोजगार की बात की है, उन्होंने शिक्षा की बात की है, उन्होंने जो पलायन हो रहा है लगातार बिहार से उसकी बातें की है, उद्योग धंधे की बात की है। तो इसका कहीं भी भाजपाइयों के पास कोई जवाब नहीं है। जो इनका एनडीए गठबंधन है उसके पास कोई जवाब नहीं है। और यही कारण है कि पूरा बिहार चालीस का चालीस सीट राष्ट्रीय जनता दल और गठबंधन जीतने जा रही है।
वो तो जेडीयू का एक दीवा स्वप्न देख रहे हैं, स्वप्न देख रहे हैं।
अब छोड़िए ना, अब जदयू पार्टी है तो अब दो चार महीना जब जैसे ही ये लोकसभा का चुनाव संपन्न होगा उसके बाद हम नहीं समझते हैं कि जदयू पार्टी नाम का भी कोई बिहार में कोई पार्टी रह जाएगी, ये हम आपको गारंटी के साथ बोल सकते हैं।
तो मतलब जेडीयू के दुश्मन कौन है? आप लोग तो हैं ही।
जेडीयू के दुश्मन जेडीयू में ही लोग बैठे हुए हैं, जेडीयू के दुश्मन उनके साथ में ही चल रहे हैं। अब आप समझ लीजिए कि जब नीतीश जी बीमार हैं, मानसिक रूप से बीमार हैं, अरे अभी हाल तक भाजपा के जितने भी सीनियर लीडर जिनके गोद में जाकर चरपते हुए बैठ गए, वही उनको मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति बोलते थे, वही लोग बोलते थे कि इनको तो भाई किसी आरोग्यशाला में इनको भर्ती करा देना चाहिए।
कहाँ बीमार हैं? कहाँ बीमार हैं?
तो भाई पहले तो उन्हीं की बात को अगर आप सच माने तो हम आपको गारंटीड बता सकते हैं कि आज सरकार चला कौन रहा है। यक्ष प्रश्न है। पूरे बिहार के आम जन भी ये जानते हैं कि जब नीतीश कुमार जी मानसिक रूप से बीमार हैं, वो अभी स्वस्थ नहीं हैं, तो आखिरकार ये राज्य चला कौन रहा है। तो देखिए, उस जदयू पार्टी के तो बात छोड़ दीजिए, उसकी तो चर्चा ही करना बेकार है। और जो स्थिति परिस्थिति बिहार में बना हुआ है और जिस तरह से चुनावी अभियान हमारे लीडर आदरणीय तेजस्वी यादव जी का पूरे राज्य में चल रहा है, कहीं भी एनडीए अत्ता पत्ता उसको दिखने वाला नहीं है।
जिस तरह से नीतीश कुमार कह रहे हैं चुनावी सभाओं में जाकर जो बातें रख रहे हैं कि आठ आठ नौ नौ बच्चा बच्ची पैदा कर लेता है, काहे नहीं, काहे के लिए इतना पैदा करता है?
देखिए उस गहरा देखिए उस गहराई में नहीं जाना चाहिए।
परिवारवाद करने के लिए।
अगर आप इस तरह की चर्चाएं करते हैं तो आप बाबा भीमराव अंबेडकर को गाली देते हैं, आप महात्मा गांधी जी के पिताजी को गाली देते हैं। अनेक ऐसे महापुरुष हुए कि जिनको पाँच से भी ज़्यादा संतान हुआ, आप उनको गाली देते हैं। अब जो आदमी को कोई संतान नहीं है या एक दो संतान है, आप किसी के ऊपर इस तरह से व्यक्तिगत रूप से दोषारोपण नहीं कर सकते हैं। आपको मुद्दे की बात करना चाहिए, आपको रोजगार की बात करना चाहिए।
लेकिन नीतीश कुमार तो ठीक ही कहते हैं ना,
बताइए, लोकसभा के चुनाव में इस तरह की ओछी बातें करना, बताइए किस दृष्टिकोण से उचित है, किस दृष्टिकोण?
वो तो बोल ही रहे कि नौकरी हमने दिया भंजा रहे हैं आप लोग, नौकरी उन्होंने दिया भंजा रहे हैं आप लोग।
अरे छोड़िए, पहले सत्रह साल भी तो वो थे ना, सत्रह महीने के अंदर में रोजगार दिया गया, सत्रह महीने के अंदर में नौकरी दी गई कि सत्रह साल में रोजगार दिया गया, सत्रह साल के अंदर में नौकरी दी गई। अरे उनका तो ऐसा भ्रष्टाचार का जो शासन है कि आज किसी ब्लॉक में जाइए, किसी अनुमंडल में जाइए, किसी भी जिला में जाइए, मृत्यु प्रमाण पत्र लेने के लिए भी रिश्वत देने पड़ते हैं। कोई भी तरह का आप सर्टिफिकेट ले लीजिए।
नहीं तो 2005 के पहले क्या हाल था? वो तो बोलिए 2005 के पहले क्या हाल था?
तो देखिए, अब छोड़िए ना, 2005 बीती दिनों की बात करते हैं, वो अपने वो अपने काल की बात करें ना, वो अपने काल की बात करें।
नहीं, जंगल राज की बात नहीं करेंगे।
उनका जो 17-18 सालों का जो उनका कार्यकाल है उसमें उनकी क्या उपलब्धि है। अगर 17 महीने को काट दिया जाए, जो हमारे आदरणीय लीडर तेजस्वी यादव जी का जो कार्यकाल है उसके अलावे उनके पास उपलब्धि बताने के लिए क्या है, इस पर चर्चा करना चाहिए आलोक बाबू।
नहीं, रोजगार मतलब नीतीश कुमार तो कह रहे हैं
अरे छोड़िए ना, अपना से बैनर और अपना से पोस्टर और अपना से पेंटिंग दीवार में करा देने से रोजगार होता है क्या? इस राज्य का बच्चा बच्चा जानता है कि रोजगार मतलब तेजस्वी यादव। रोजगार अगर किसी ने दिया है तो उस व्यक्ति का नाम है तेजस्वी यादव, सभी लोग जानते हैं।
इस बार एक करोड़ एक करोड़ की बात कर रहे हैं, देंगे?
घोषणा पत्र में आप लोग के है एक करोड़ रोजगार देने की बात।
अरे भाई, हम लोगों ने जब 2020 का जब चुनाव लड़ा बिहार विधानसभा का, उस समय जो हमारे लीडर, हमारे पार्टी ने जो घोषणा किया था कि हम आते के साथ रोजगार देंगे, स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार लाएंगे, शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाएंगे, जो भी पर्यटन है उसमें IT नीति बनाएंगे, जो उन्होंने अपना घोषणा पत्र में जारी किया था वो पूरा हुआ कि नहीं हुआ, आपको ये देखना चाहिए।
अच्छा,
तो अगर आज अभी हम लोगों ने अगर ऐसा घोषणा किया है तो यह आपको मान कर चलना चाहिए कि हम लोग पूरा करेंगे।
एक सवाल है Saran को लेकर के। Saran में इन दिनों काफ़ी आप खूब मेहनत कर रहे हैं, हम भी देख रहे हैं Rohini Acharya के साथ खूब घूम रहे हैं। Rohini Acharya को आप लेकर आए हैं, मीसा भारती को भी लेकर आए हैं, मीसा भारती दो बार हार चुकी हैं। Rohini Acharya चुनाव जीतेंगे इस बार? परिवारवाद दिख रहा है, फिर परिवारवाद।
देखिए देखिए डॉक्टर Rohini Acharya के सामने जो वर्तमान सांसद हैं कहीं दूर दूर तक नहीं दिखेंगे, कहीं दूर दूर तक नहीं।
वो तो कह रहे हैं कि वो तो कह रहे हैं कि मैं अपने विरोधी को जानता ही नहीं, वो तो लालू जी की बेटी है।
इसलिए कि आज आज लोगों को, Saran वासियों को इस बात का गर्व है कि कम से कम डॉक्टर Rohini Acharya जी जिस तरह से डोर टू डोर कैंपेनिंग कर रही हैं, जो व्यक्ति आज तक एसी गाड़ी से नीचे नहीं उतरे रूढ़ी जी, आज उनको भी देखा देखी सभी जगह कहीं जाकर पकौड़ा छानना पड़ रहा है, कहीं जिलेबी छानना पड़ रहा है, कहीं उनको चाउमीन बनाना पड़ रहा है। तो देखिए, आज न कल तो उनको चाउमीन और जिलेबी छानना ही पड़ेगा। जब यह चार तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, चार जून को, तो उसके बाद उनके पास खाली समय है, वो जिलेबी बना लें, रसगुल्ला बना लें, गुलाब जामुन बना लें, उसके पास उनको काम ही क्या बचेगा।
Saran आप लोग जीत रहे हैं, Saran आप लोग जीत रहे हैं,
अपने किचन का सारा काम अभी से वो सीख लें, क्योंकि चार जून के बाद वो तो बेरोजगार होने वाले हैं, सभी लोग जानते हैं।
Saran आप लोग जीत रहे हैं, इतना विश्वास, इतना विश्वास
आज सुनिए, जब आपने जब आपने Saran लोकसभा का चर्चा किया है तो आपको एक बात और मैं बताता हूं।
नहीं तो हम आपको देख रहे हैं वहां पर,
अभी डोर टू डोर जब वो कैंपेनिंग, जब अभी गाड़ी से जा करके, वो भी कब, आज तो डॉक्टर Rohini Acharya जी धूप चिलचिलाती धूप हो या छांव हो, लगातार सुबह नौ बजे से लेकर के दस बजे रात तक कैंपेनिंग करती हैं। सब लोग जानते हैं, हर एक जगह जाती हैं, प्रत्येक पंचायत में जाती हैं, प्रत्येक प्रत्येक ब्लॉक में जाती हैं, हर एक जगह जाती हैं। आज उन्हीं के देखा देखी जो वर्तमान सांसद आज तक दस वर्षों में कहीं नहीं गए होंगे, अब उनको भी सबका कुशल क्षेम पूछना पड़ रहा है। इसी दौरान में किसी से कुशल क्षेम पूछे कि तब राउर बाबूजी स्वस्थ बारन नो, वो कहलक हे महाराज वो तो गजब के आदमी बानी महाराज, दू साल पहले मर गइलन तर रउआ हम श्राद्ध के काट देवे गइल बानी, आप पूछत तानी कि बाबूजी कुशल मंगल बारन हो। तो ये स्थिति है वर्तमान सांसद का। आज तक विकास की बात तो छोड़ दीजिए, उसमें तो वो फिसड्डी साबित हो गए, कहीं भी विकास आपको पूरे छपरा में नहीं दिखेगा।
लेकिन वो आप लोग को लड़ाई में नहीं मान रहे हैं, आप लोग को लड़ाई में नहीं मान रहे हैं।
और अगर छपरा में सुनिए ना, अगर मुजवानी अगर कोई इसी तरह से हवा में बात करे तो उसका कोई हमारे पास जवाब नहीं है। आज अगर आप विकास की बात करते हैं, माननीय लालू प्रसाद के बाद अगर कोई भी अगर एक काम हम लोग को दिखा दें कि हमारे 10 साल के कार्यकाल में कोई विकास हुआ हो तो मैं कोई भी बाजी हारने के लिए तैयार हूँ।
लालू जी ने क्या किया?
देखिए, ये ये लोग आसमान में उड़ने वाले लोग हैं।
लालू जी ने क्या किया आप बताइए। नहीं, छपरा Saran के लालू जी ने क्या किया?
अरे ये लोग आसमान में उड़ने वाले लोग हैं, धरातल की बात क्या जाने। आज तो कम से कम बेटी Rohini Acharya ने उनको धरती पे उतार दिया। उनको देखा देखी कभी चाउमीन बनाना पड़ रहा है, कहीं भूंजा फाँकना पड़ रहा है, कहीं भूंजा बनाना पड़ रहा है। तो देखिए, छपरा की जनता लगातार ठगी गई है, अब उनसे ठगने वाली नहीं है। और इस बार आप देखेंगे रिकॉर्ड मत से डॉक्टर Rohini Acharya जी जीतने जा रही हैं।
नहीं, छपरा के लिए लालू, छपरा के लिए छपरा के लिए लालू यादव ने क्या किया?
कहीं दिखेंगे नहीं रूड़ी जी, कहीं नहीं दिखेंगे। अरे दो दो रेल, आप रेल चक्का कारखाना की बात कीजिए, इंजन कारखाना की बात कीजिए, डबल डेकर जो रोड बना, जो जेपी सेतु बना, जो आपके जो हमारा यूनिवर्सिटी बना, जयप्रकाश नारायण यूनिवर्सिटी, और इसके अलावे न जाने इंजीनियरिंग कॉलेज, जो मांझी पुल बना, इसके बे क्या बात करते हैं फालतू नीतीश कुमार।
वो सब तो नीतीश कुमार ने किया। सड़क बिजली पानी तो वो दे रहे हैं।
नीतीश कुमार नीतीश कुमार से भी जाकर नाम पूछे कि आपका नाम क्या है तो शायद नहीं बता पाएंगे, इसलिए छोड़िए। नीतीश कुमार अब घुमा फिरा करके नीतीश कुमार के ऊपर ले आते हैं कि हम कुछ फिर कुछ उनके ऊपर उल्टा बोलेंगे। देखिए, वो बीमार व्यक्ति हैं, मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं हैं, उनके बारे में कुछ भी पूछना यह सही नहीं होगा।
अंतिम सवाल है मेरा, क्योंकि हम राजपूत समाज की बात कर रहे हैं, यादवों का वोट हर बार मिल जाता है, लेकिन आप खुद राजपूत समाज आते हैं, सिर्फ Sunil Singh दावा कर रहे हैं कि राजपूत समाज का वोट मिलेगा, Rohini Acharya हो या सभी कॉन्स्टिट्यूंसी में हो?
देखिए, सभी लोग जानते हैं कि Saran में जो कैंडिडेट है एनडीए का, वो जात का राजपूत है, ठीक है, तो स्वाभाविक है कि यादव और राजपूत की सीधी लड़ाई होती है वहाँ पे।
हाँ है, और हर जगह राजपूत बीजेपी छोड़ती है।
लेकिन जिस तरह से पूरे देश में, राज्य में राजपूतों को अपमानित किया गया एनडीए सरकार द्वारा, आप जानते होंगे गुजरात में पुरुषोत्तम रूपाला जी ने राजपूतों के बारे में किस तरह भाषा का प्रयोग किया, राजस्थान में किस तरह से उनका आक्रोश है, उत्तर प्रदेश में किस तरह से एनडीए के विरुद्ध में राजपूतों का आक्रोश है, तो यह आपको आने वाले समय में दिखेगा। आप पता लगा लीजिए, राजस्थान के चुनाव में, गुजरात के चुनाव में, उत्तर प्रदेश के चुनाव में राजपूत एनडीए को वोट नहीं कर रहे थे। जो अपना बपौती समझ रहे थे राजपूत का वोट, जो अपना रजिस्ट्री समझ रहे थे राजपूत का वोट, उनको वोट नहीं मिल रहा है। वहां के लाखों लोगों ने कसम खाया है कि हम कहीं भी वोट देंगे लेकिन हम एनडीए को वोट नहीं दे सकते हैं।
अंतिम सवाल है लालू प्रसाद का, अंतिम सवाल है ना, परिवार परिवारवाद, Rohini Acharya, मीसा भारती, अब महाराजगंज से अखिलेश सिंह के बेटे आ गए हैं आकाश सिंह, तो परिवारवाद ही आप लोग सिर्फ परिवार में ही उलझे हुए हैं, बाहर निकल कौन लोग?
ए यार, अब इतना सवाल पूछते पूछते आप कितना तू सवाल पूछता रहा। वो बेईमान लोग हैं, वो बेईमान लोग हैं जो परिवारवाद की बात करते हैं। आप बताइए, अशोक चौधरी जी परिवारवाद में नहीं आते हैं?
सुमन जी परिवारवाद में नहीं आते हैं, जीतन राम मांझी जी नहीं आते हैं। आप सुमित जी की बात कीजिए, वो परिवारवाद में नहीं आते हैं। आप जय शाह आज तक कभी गुल्ली डंडा खेलते उनको देखे हैं क्या? क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष नहीं हैं क्या? वो अमित शाह के पुत्र नहीं हैं क्या? पंकज जी राजनाथ बाबू के पुत्र नहीं हैं क्या? अरे ऐसे सैकड़ों फेहरिस्त है जिसको कई बार हम लोगों ने आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, हम लोगों ने अखबार के माध्यम से लोगों को बताया है कि परिवारवाद की आप बात न करें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
तेजस्वी जीतेंगे आपको लगता है इस बार? कमाल होगा, वो तो कह रहे हैं कि चौंकाने वाले
तेजस्वी तेजस्वी बाबू तो लोकसभा का चुनाव लड़ नहीं रहे हैं।
नहीं, वो उनकी पार्टी जो आरजेडी
अरे भाई, हम, हमने तो आपको पहले बताया है कि 40 का 40 सीट महागठबंधन जीतने जा रही है।
Sunil Singh हमारे साथ थे, उनका आक्रामक अंदाज अलग ही रहता है। आपने सुना है नीतीश कुमार और बीजेपी को लेकर क्या कुछ नहीं कह दिया इस वीडियो में। आप लाइव से बन रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Rohini Acharya Saran से जीतेंगी जीतेंगी दावा ठोक के कह रहे हैं और चाउमीन बना रहे हैं, भूंजा बना रहे हैं, तो अभी से ही कोशिश कर रहे हैं। लगता है हार पहले से ही मान लिया क्या? हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।